तो वालेकुम असलाम तो आज फलाइट के बारे में एक नई अपडेट और आईए जो इनसान दो डोज लिया है वो डारेक्ट आ सकता है और जो एक लिया है वो कैसे आए या फिर उसको PCR कराना पड़ेगा या नहीं कराना पड़ेगा आज इसी पर कुछ हम बात करते हैं दोस तो सबसे पहले जो एक इंजेक्शन लिये हैं जो दो लिये हैं वो तो डारेक्ट आ सकते हैं उसमें आपको कोई नहीं रोक सकता और फर्स जो एक इंजेक्शन सौधी में लिये हैं या फिर आप इंडिया में लिये हैं उनके लिए वो डारेक्ट नहीं आ सकते हैं उनके लि दूसरा कि PCR टेस्ट करवाएं कि नहीं करवाएं तो जो भाई करोना का दोनों डोज ले चुके हैं उनको PCR टेस्ट नहीं लगेगा और तीसरा कि जो नेपाल से लोग या केरला से लोग जो आ रहे हैं और या कैसे आ रहा है तो जो दोज लगा रखें वो डारेक्ट आते हैं और आरेक प्रॉबलम नहीं हो रही हैं बस दो आदम को प्रॉबलम है जो injection नहीं लिया है जो यहां से या इंडिया से injection लेकर नहीं रह रहा या गया है उसके लिए दिकत है या तो इंडिया में फ़र्च डोज ले या हो वो भी आ सकता है लेकिन उनको खर्चा या कुछ जादा पढ़ सकता है दूसरी कंटी से आने में उनको पैसा कुछ जादा ल पासपोर्ट के लेकर कितने भाई कोमेंट करते हैं कि मेरे पास मैंने बीना सटिफिकाट के यह भीना दस्मि का मार्चुश अप्लाई कि王 भन गया क्या हमें सुध्याःण्रव आशक्ते हैं तो भाई बिल्कुल आ सकते हैं बस आपको इमरिगेशन वाले जो के पास भेजना पड़ता है वो चेक करते हैं कुछ 10-5,000 आपको ज्यादा लगेगा आप बिल्कुल आ सकते हैं आपको कोई रोक टोक नएगा किसी भी कंट्री में आप जा सकते हैं बस आपको इम्रिगेशन करवाना जरूरी है अगर आपको इम्रिगेशन होता है तो वो एजेंट लोग खाते हैं दस पांच वो कमपनी से करवाते हैं बाकि आपको कोई दिक्कत नहीं सब्सक्राइब करें दिक्कत होती है इसलिए कि उनको इम्रिगेशन का पंगा जेलना पड़ता है तो यहीं थियार की छोटी अप्डेट अच्छी लगी तो शेयर लाइक करते हैं बाइब